तकरीबन कितने लोगों के आने की उम्मीद है इस रैली में जो 22 तारीख को होने वाली है?
हरिकृष्ण जी, ऐसा तो बताना बड़ा मुश्किल है।
फिर भी एक अंदाज, एक सर एक आकलन तो होता है सभी के पास।
आकलन मैं क्या कह रहा हूँ, यहाँ सारे आकलन खत्म हो जाएंगे, टूट जाएंगे सारे आकलन।
लोग ये भी कह रहे हैं कि ये जो जगह ढूंढी है ये छोटी है, कम पड़ जाएगी।
देखिए, छोटी की बात जहाँ तक करते हैं, जब लोग तो आएंगे, ठीक है ना, व्यवस्था बनाना हमारा काम है। और रही बात छोटी, शायद इस फरीदाबाद जिले के अंदर ऐसी महारैली नहीं होगी, वो देखने को 22 तारीख को आपको यहाँ मिलेगा और पूरे क्षेत्र के लोग भी देखेंगे।
इस वक्त मैं पृथला विधानसभा क्षेत्र के मोहना मंडी में मौजूद हूँ और मेरे साथ यहाँ पर आपको बता दें कि प्रदेश अध्यक्ष यहाँ पर मौजूद हैं आज़ाद समाज पार्टी से। 22 तारीख को चंद्रशेखर आज़ाद का यहाँ पर आगमन है मोहना मंडी में और उसी को लेकर के यहाँ पर मुआयना किया गया है, बातचीत करेंगे उनसे। सर, आपने आज रैली स्थल का मुआयना किया है, तो किस तरीके की तैयारियां चल रही हैं इस रैली को लेकर के?
देखिए, तैयारी की जहाँ तक बात है, 22 तारीख को माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद साहब, नगीना से लोकसभा सांसद, 22 तारीख को एक बहुत बड़ी महारैली को संबोधित करने के लिए यहाँ पर आ रहे, जहाँ पे कार्यक्रम की व्यवस्था को देखने के लिए आज हम और हम अपनी टीम के साथ यहाँ पहुँचे। तो ये जो जगह है रैली के हिसाब से बड़ी अच्छी है और यहाँ पे रैली बहुत अच्छी बड़ी बड़ी तादाद में होगी। रही बात क्षेत्र के अंदर रैली को माननीय चंद्रशेखर आज़ाद जी के आने की एक खुशी सी लहर जो देखने को मिल रही है, जैसे लोग वर्षों से किसी अपने की आने की चाहत में बैठे होते हैं, ऐसे जब गांव-गांव हमारे कार्यकर्ता पदाधिकारीगण और हम जा रहे हैं तो लोग ललायित है कि चंद्रशेखर आज़ाद जी को हम अब करीब से देखें, क्योंकि अब उन्होंने मन बना लिया है कि आज़ाद समाज पार्टी कांशीराम के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय चंद्रशेखर आज़ाद साहब है, जिनका चुनाव चिन्ह केतली है, तो आज़ाद समाज पार्टी जो यहाँ पे उम्मीदवार गिरिराज जटोला जी को उतारा गया है। हर वर्ग का व्यक्ति और हमारे खुद के समाज के जो लोग हैं वो विशेष तौर से माननीय चंद्रशेखर आज़ाद जी में आज अपना नेतृत्व मान चुके हैं, दिल के दिलों में उनको ठान चुके हैं कि अब नेतृत्व अगर कोई कर सकता है तो केवल चंद्रशेखर आज़ाद जी कर सकते हैं। इस बात की बड़ी खुशी और लहर चारों तरफ फैली हुई है।
सर, क्षेत्र में एक चलन है 36 बरादरी का और कई बार जब हमने बातचीत की है तो ये बार बार ऐसा कहा जाता है, तो क्या 36 बरादरी इस अनाज मंडी मोहना में उस दिन मौजूद रहेगी?
वो तो आपको खुद को देखने को मिलेगा। हाँ, आपका काम है ये, आप उसकी तफ्तीश करें। यहाँ पे हर वर्ग का, हर बिरादरी का व्यक्ति यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि माननीय चंद्रशेखर आज़ाद साहब किसी जाति विशेष की लड़ाई संघर्ष नहीं करते किसी जाति विशेष के लिए। उनके लिए केवल भारत में रहने वाले सभी लोग, एक समान है, क्योंकि उन महापुरुषों की पद चिन्हों पर वो चलते हैं। वो तो केवल इंसानियत की बात करते हैं, अन्याय के खिलाफ और न्याय दिलाने की आवाज़ को बुलंद करते
सर, तकरीबन कितने लोगों के आने की उम्मीद है इस रैली में जो 22 तारीख को होने वाली है?
हैं। हरिकृष्ण जी, हरिकृष्ण जी, ऐसा तो बताना बड़ा मुश्किल है।
फिर भी एक अंदाज, एक सर एक आकलन तो होता है सभी के पास।
हर सूरत में मैं झूठा हो आकलन मैं क्या कह रहा हूँ, यहाँ सारे आकलन खत्म हो जाएंगे, टूट जाएंगे सारे आकलन।
लोग ये भी कह रहे हैं कि ये जो जगह ढूंढी है ये छोटी है, कम पड़ जाएगी।
देखिए, छोटी की बात जहाँ तक करते हैं, जब लोग तो आएंगे, ठीक है ना, व्यवस्था बनाना हमारा काम है। और रही बात छोटी, शायद इस फरीदाबाद जिले के अंदर ऐसी महारैली नहीं होगी, वो देखने को 22 तारीख को आपको यहाँ मिलेगा और पूरे क्षेत्र के लोग भी देखेंगे।
बाई रोड या फिर हेलीकॉप्टर से आ रहे हैं यहाँ पर चंद्रशेखर आजाद जी?
नहीं, बिजी शेड्यूल है जिसको देखते हुए बाई हेलीकॉप्टर माननीय अध्यक्ष जी आएंगे और बाई रोड ही, वो सॉरी बाई हेलीकॉप्टर ही यहाँ से दूसरे कार्यक्रम पे।
आप लगातार क्षेत्र में रह रहे हैं और लगातार आपके जो है दौरे पृथला विधानसभा में हो रहे हैं, तो किस तरीके का माहौल लग रहा है पार्टी को लेकर के?
माहौल एक तरफ है, माहौल एक तरफ है। इंतजार था, इंतजार था कि माननीय चंद्रशेखर आजाद जी कब अपना कैंडिडेट प्रत्याशी हमारे बीच में उतारे, क्योंकि प्रत्याशी हमारे कार्यकर्ता, हमारे जो समर्थक लोग हैं आज़ाद समाज पार्टी के, माननीय चंद्रशेखर आज़ाद जी के नियत और नीति पर जो विश्वास करते हैं, उनको प्रत्याशी चाहे कोई भी मिल जाए, उनको तो चंद्रशेखर आज़ाद दिखाई देते हैं, केतली का निशान दिखाई देता है, प्रत्याशी का चेहरा किसी का भी हो, ठीक है ना। तो ये लोगों ने ठान लिया चंद्रशेखर आज़ाद जी किसी को भी प्रत्याशी बनाकर हमारे बीच में भेजेंगे। मिशनरी लोग बस केवल वो कहते हैं कि मिशनरी होना चाहिए। और जटोला जी पहले हमारे संगठन में काम किया करते हैं, मिशन में काम किया करते थे, इसीलिए समाज और कार्यकर्ताओं के उस पर इच्छा के अनुसार उनको यहाँ का प्रत्याशी बना गया। और हमें उम्मीद नहीं, विश्वास है, इतिहास लिखेगा पृथला, पृथला के आवाम इतिहास लिखेगा। जैसे देश के अंदर सबसे बड़ा सूबा यानी कि प्रदेश, उत्तर प्रदेश के अंदर माननीय चंद्रशेखर आज़ाद जी को नगीना लोकसभा से सांसद बनाकर आज अगर पूरे देश नहीं वर्ल्ड में नगीना नगीना हो रहा है, तो वहाँ से सांसद बनने के बाद जो पार्लियामेंट के अंदर माननीय चंद्रशेखर आज़ाद साहब ने अपने नगीना क्षेत्र के किया नाम को लेकर संबोधित किया, उससे पहले नगीना से बहुत सांसद बन के आए, किसी ने अपने लोकसभा क्षेत्र का नाम लेकर कभी संबोधित नहीं किया। ऐसे ही हरियाणा के साथ साथ पूरे देश के अंदर आज़ाद समाज पार्टी का पहला विधायक, ये रिकॉर्ड हमारे हमारे जो टीम के लोग हैं, हमारे जो पदाधिकारी है, जिले के प्रभारी है, जिले के अध्यक्ष है, ब्लॉक समिति ब्लॉक के अध्यक्ष है या विधानसभा के अध्यक्ष या आम कार्यकर्ता है, इन्होंने जुनून के साथ संकल्प और ठाना हुआ है कि ऐसे ही जैसे नगीना से लोकसभा सीट देकर माननीय चंद्रशेखर आज़ाद जी ने लेकर को देकर पूरे नगीना का नाम रोशन हुआ, ऐसे पृथला का भी इतिहास लिखा जाएगा पूरे देश के अंदर कि आज़ाद समाज पार्टी का पहला विधायक पृथला विधानसभा से जीत कर आया था और ये हरियाणा के हिस्ट्री में पहली बार हो।
बहुत बहुत शुक्रिया सर।